गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्वागत है आपका Kelo IAS Academy के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज है 15 अक्टूबर, दिन रविवार, ठीक है। आज हम, हम डेली करंट अफेयर क्विज को कंटिन्यू करेंगे। ओके, चलिए देखते हैं क्वेश्चंस को। दोस्तों पहला क्वेश्चन है कि भारत में गठित निम्नलिखित में से कौन सी समिति पुलिस सुधार से संबंधित है? ठीक है, जो पुलिस रिफॉर्म होता है उससे संबंधित है, ये बताना है। हमारे पास तीन यहाँ पे समितियों के नाम है। पहला है पद्मनाभैया समिति, सन 2000 में बना था ये। मलिमत समिति, ये 2000 में बना था। और न्यायमूर्ति जे एस वर्मा समिति, ये 2012 में बना है। ठीक है, अब हमको सही उत्तर बताना है। आप भी दोस्तों स्लाइड को रोक करके एक बार क्वेश्चन को पढ़ लीजिए। चलिए आंसर की तरफ चलते हैं अब। तो दोस्तों पद्मनाभैया समिति भी राइट ऑप्शन है, मलिमत समिति भी राइट ऑप्शन है और न्यायमूर्ति जे एस वर्मा भी राइट ऑप्शन है। ठीक है, तो इस हिसाब से जो आंसर होगा हमारा, आंसर होगा डी। ओके, 1 2 3। चलिए इसका एक्सप्लेनेशन थोड़ा और देखते हैं और कौन-कौन सी कमिटीज़ थी। तो दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको दिख जाएगा कि कौन-कौन सी कमिटीज़ हैं। ठीक है, देखिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं, है ना। 77 में, फिर 98 में बनी कमेटी, 2000 में देखिए जो ऑप्शन में थी कमेटी, फिर 2002 और 3 में मलिमत कमेटी, है ना। और फिर जो कुछ कमिटीज़ और कमीशंस और बने हैं आपको सबको देखना है। ये Prakash Singh versus Union of India बहुत पॉपुलर केस है पुलिस रिफॉर्म के ऊपर में। फिर सेकेंड एआरसी की रिपोर्ट भी है। ओके, फिर जस्टिस जे एस वर्मा वाला ऑप्शन भी में था ये, है ना। तो आपको ये सारी चीज़ों को याद रखना है, प्रीलिम्स में सीधा सवाल बन जाता है। और इसके साथ ही साथ जब आप मेंस लिखेंगे तो वहाँ पर आपको ये चीज़ें काम आएंगी, ये फैक्ट्स। ओके, तो आप याद रखेंगे इसको। दूसरा प्रश्न देखते हैं दोस्तों। दूसरा प्रश्न है दूरसंचार विवाद निपटान और अपीलीय न्यायाधिकरण, है ना, telecom dispute settlement and appellate tribunal. ठीक है, इसके बारे में हमको कुछ कथन दिए गए हैं। डायरेक्ट एक बॉडी से क्वेश्चन है। ओके, upsc इस तरह के क्वेश्चन पूछती है। तो देखिए दोस्तों, पहला ऑप्शन है कि यह ट्राई के किसी भी निर्देश, निर्णय अथवा आदेश के विरुद्ध अपील की सुनवाई कर सकता है। ठीक है, किंतु क्या बोल रहा है दोस्तों, किंतु सेवा सेवा प्रदाताओं और उपभोक्ताओं के बीच विवादों पर फैसला नहीं कर सकता। ठीक है, इसको देखते हैं आगे। केंद्रीय संचार मंत्री इसके पदेन अध्यक्ष होते हैं। ठीक है दोस्तों, इसके प्रेसिडेंट होते हैं, अध्यक्ष होते हैं, चेयरमैन होते हैं, ऐसा ऑप्शन है। थर्ड ऑप्शन है कि इसके पास सिविल कोर्ट के समान सभी शक्तियां हैं, किंतु सिविल सेवा की प्रक्रिया संहिता द्वारा निर्धारित प्रक्रियाएं इसके लिए बाध्यकारी नहीं है। और इसमें हमको बताना है सही ऑप्शन कौन कौन से हैं। ठीक है, केवल एक सही है, या ये तीनों में से कोई दो सही है, या तीनों के तीनों सही है, या ये तीनों में से कोई सही नहीं है। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन के हिसाब से। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए अब कि जो पहला ऑप्शन है हमारा, यहाँ तक तो ठीक है, है ना, सुनवाई कर सकता है, लेकिन इसके बाद जो ऑप्शन ये किंतु जोड़ा गया है और फिर लिखा गया सेवा प्रदाताओं और उपभोक्ताओं के बीच विवादों पर फैसला नहीं कर सकता। और आप दोस्तों यहाँ पे देखेंगे तो ये क्या है, एक न्यायाधिकरण है, इसका काम ही है फैसला देना, है ना। तो उस हिसाब से ये गलत हो जाएगा, पहला ऑप्शन हमारा गलत हो जाएगा। दूसरा देखते हैं। दूसरा में दोस्तों ये बोल रहा है कि केंद्रीय संचार मंत्री इसके पदेन अध्यक्ष होते हैं, तो वो नहीं होते हैं दोस्तों, इनकी नियुक्ति केंद्र सरकार करती है, वो भी किसकी सहायता से करती है, जो सुप्रीम कोर्ट जो रिकमेंडेशंस देता है जिन व्यक्तियों की, उनकी सहायता से करती है। ठीक है, तीसरा ऑप्शन है कि इसके पास सिविल कोर्ट के समान सभी शक्तियां हैं, किंतु सिविल प्रक्रिया संहिता द्वारा निर्धारित प्रक्रियाएं प्रक्रिया इसके लिए बाध्यकारी नहीं है। तो दोस्तों ये एक प्राधिकरण है, है ना, ट्रिब्यूनल है। तो ट्रिब्यूनल्स की खास बात ये होती है कि हर ट्रिब्यूनल के पास सिविल कोर्ट की शक्ति होती है। ठीक है, लेकिन वो जो जजमेंट्स देते हैं वो सिविल प्रक्रिया संहिता, है ना, इसके द्वारा नहीं देते, क्योंकि इनको फैसला जल्दी करना होता है और जो प्राकृतिक न्याय के सिद्धांत होते हैं उनका पालन करते हुए जजमेंट देते हैं। तो ये ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब आगे देखते हैं, इसका एक्सप्लेनेशन भी आप देख लीजिए। एक्सप्लेनेशन में दोस्तों यहाँ पे देखिए इसका गठन कैसे हुआ ये भी लिखा हुआ है इसमें कि जो ट्राई एक्ट है, ट्राई के बारे में अगर आपको आइडिया नहीं है ट्राई क्या है तो इसको आप जाके पढ़ेंगे। ओके, ट्राई जो है telecom regulatory authority of India है। ठीक है, जो टेलीकॉम रेगुलेशन होता है वोडाफोन, जियो और ये सबका, सबको ये कंट्रोल करती है। कंट्रोल नहीं, रेगुलेट बोलना चाहिए, है ना, कि कोई गलत तो नहीं कर रहा है और बाकी सारी चीज़ें। तो इसी में एक विवाद निवारण तंत्र बनाया गया जिसको दूरसंचार विवाद निपटान एवं अपीलीय प्राधिकरण नाम दिया गया। ये कब बनाया गया दोस्तों? ये वर्ष 2000 में बनाया गया। ठीक है, अब देखिए इसका काम क्या क्या है। तो इसका पॉइंट नंबर वन जो काम है, लाइसेंसधारी लाइसेंस प्रदान करता है ये, ठीक है। दो या दो से अधिक सेवा प्रदाता, जैसे मान लीजिए जियो और एयरटेल के बीच कोई विवाद हुआ तो उसको सॉल्व करेगा। एक सेवा प्रदाता है और उपभोक्ताओं का समूह है, यानी पब्लिक, ठीक है। तो उस हिसाब से ये फर्स्ट ऑप्शन हमारा गलत हो जाता था, है ना। यहाँ पे आप देखेंगे तो फर्स्ट ऑप्शन गलत था, ओके, क्योंकि यहाँ पे लिखा है कि ये सेवा प्रदाताओं और उपभोक्ताओं के बीच विवादों पर फैसला नहीं कर सकता, पर हमने उन, उसके काम में देखा कि करता है। और आगे देखते हैं दोस्तों, एक अध्यक्ष और दो अन्य सदस्य होते हैं इसमें, ठीक है। अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? केंद्र सरकार करता है, है ना। तो कथन दो जो है वो सही नहीं है, क्योंकि उसमें क्या बोला था कि मंत्री हैं। किसके मंत्री हैं दोस्तों? संचार मंत्री हैं, ठीक है, पर ऐसा नहीं है। और नियुक्ति में भी देखेंगे अगर आप तो नियुक्ति में सुप्रीम कोर्ट का भी यहाँ पे आपको रोल दिखेगा, चीफ जस्टिस का, ठीक है। अब चलिए आगे देखते हैं। कोई भी मामला, इसका अधिकार क्षेत्र क्या क्या है। कोई भी मामला जिसमें इस संस्था को निर्णय देने का अधिकार है, सिविल कोर्ट को उस मामले पर विचार करने का अधिकार नहीं है, क्योंकि ये एक ट्रिब्यूनल है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, ट्रिब्यूनल के पास सिविल कोर्ट की सभी शक्तियाँ होती हैं। यह सिविल प्रक्रिया संहिता द्वारा निर्धारित प्रक्रिया से बंधा नहीं है, ठीक है, बल्कि न्याय के सिद्धांत द्वारा निर्देशित है। अतः कथन तीन सही होगा, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं दोस्तों। ये सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से और आज के न्यूज़पेपर से ही है, है ना। तो उस हिसाब से आप इनको सॉल्व करने का प्रयास करिए, ठीक है दोस्तों। मुद्रास्फीति का जो चैप्टर है अभी हाल ही में हमारे चैनल पे आया था, उसको देखिएगा। क्वेश्चन मुद्रास्फीति से ही है। क्वेश्चन ये बोलता है दोस्तों कि उपभोक्ता खाद्य मूल्य मुद्रास्फीति, है ना, उपभोक्ता खाद्य मूल्य मुद्रास्फीति, ठीक है। क्या बोल रहा है इसके संबंध में निम्नलिखित कथनों पे विचार करना है। अब क्या विचार करना है दोस्तों? पहला ऑप्शन कि ये व्यापक थोक मूल्य सूचकांक <clears throat> यानी डब्ल्यू पी आई का एक उपघटक है, ठीक है। दूसरा बोल रहा है कि ये विशिष्ट खाद्य पदार्थों के मूल्य परिवर्तन को ट्रैक करता है, सामान्यतः जो दैनिक रूप से घर में उपभोग किए जाते हैं। सही बताना है। देखिए दोस्तों, इस प्रश्न को कैसे अप्रोच करना है। वर्ड एसोसिएशन, एसोसिएशन से देखिए, यहाँ पे कंज्यूमर है, यहाँ पे होलसेल है। आपने अगर डब्ल्यू पी आई पढ़ा होगा, सी पी आई पढ़ा होगा, तो ये सी पी आई से रिलेटेड है, है ना। ये रिटेल मार्केट में जो प्राइस चलता है उसको देखता है, जबकि डब्ल्यू पी आई जो होता है वो होलसेल मार्केट से रिलेटेड होता है। इसीलिए जो पहला ऑप्शन है वो गलत हो जाएगा।
ठीक। और दूसरा जो बोल रहा है कि विशिष्ट खाद्य पदार्थों के मूल्य परिवर्तन को ट्रैक करता है, ठीक है, तो सही बात है क्योंकि ये खाद्य उपभोक्ता खाद्य मूल्य मुद्रास्फीति को जज कर रहा है ना, तो जाहिर सी बात है कि उसमें खाद्य पदार्थ होंगे शामिल। ओके, अब अपने को इसमें बताना क्या था, सही बताना था, तो पहला तो गलत हो गया, ठीक है दोस्तों, और दूसरा सही, तो ऑप्शन हम क्या लेंगे, ऑप्शन बी। ठीक है, चलिए अब आगे देखते हैं इसका एक्सप्लेनेशन दोस्तों एक बार पढ़ लेते हैं। उपभोक्ता खाद्य मूल्य मुद्रास्फीति मुद्रास्फीति की एक विशिष्ट माप है जो विशेष रूप से उपभोक्ता वस्तुओं और सेवाओं में खाद्य पदार्थों के मूल्य परिवर्तन पर केंद्रित है। ठीक है, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक यानी सीपीआई का एक उपघटक है, है ना, ये सीपीआई का एक उपघटक है जो मैंने आपको भी बताया था। भारतीय रिजर्व बैंक दर की गणना करने के लिए सीपीआई संयुक्त का उपयोग करता है, है ना, इसलिए कथन एक जो है वो गलत हो जाएगा क्योंकि डब्ल्यूपीआई का रोल इसमें है ही नहीं। और कथन दो जो है वो बहुत कॉमन स्टेटमेंट था, आप पढ़ सकते हैं यहाँ पे। सीपी ये जो सीएफपीआई है विशिष्ट खाद्य पदार्थों के मूल्य परिवर्तन को ट्रैक करता है जो सामान्यतः घरों में उपभोग किए जाते हैं, जैसे अनाज, सब्जियां, फल, डेयरी उत्पाद, मांस और अन्य खाद्य पदार्थ। अतः कथन दो जो है वो सही होगा। चलिए चलते हैं अब अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न दोस्तों ओटीटी प्लेटफॉर्म से जुड़ा हुआ है। ठीक है, ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए दोस्तों, आप इसका आंसर खुद निकालने का प्रयास करिएगा एक बार स्लाइड को रोक के, क्योंकि ये ऐसा टॉपिक है जो हमसे लगातार हमको सुनने में और जानने में आते रहता है। ठीक है, ओटीटी प्लेटफॉर्म ऑडियो तथा वीडियो होस्टिंग और स्ट्रीमिंग सेवाएं हैं। ये शुरू शुरू में कंटेंट होस्टिंग प्लेटफॉर्म थे, लेकिन बाद में ये लघु फिल्म, फीचर फिल्म, वृत्तचित्रों व वेब सीरीज़ के निर्माण एवं रिलीज तक विस्तारित हो गए। ठीक है, दूसरा है ये सूचना प्रौद्योगिकी नियम 2021 द्वारा शासित होते हैं। और तीसरा है कि ये भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण ट्राई, ट्राई के बारे में हमने थोड़ी देर पहले ही पढ़ा था कि अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। सही क्या क्या है, ठीक है, और ये क्वेश्चन क्यों बना है वो भी देखेंगे अभी हम लोग। तो देखिए दोस्तों, ओटीटी के बारे में ये तो बहुत कॉमन स्टेटमेंट है, आपको पता है कि हाँ पहले में कंटेंट होस्टिंग होता था, पर अभी हम लोग वेब सीरीज़ और इस तरीके की कई सारी चीज़ें ओटीटी पे ही देखते हैं। ओके, तो पहला तो सही हो जाएगा। दूसरा भी दोस्तों सही है, ये सूचना प्रौद्योगिकी नियम 2021 द्वारा शासित होते हैं, सही है ये। और तीसरा जो है दोस्तों कि ये भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण के अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं, ये गलत हो जाएगा ये, ठीक है, और मैं बताऊंगा क्यों। तो ऑप्शन वन और टू ये सही है, पर ये क्वेश्चन क्यों आया दोस्तों, और ये स्टेटमेंट जो है थर्ड स्टेटमेंट, इसी की वजह से क्वेश्चन बना है। चलिए देखते हैं कैसे।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे पॉइंट नंबर थर्ड को देखिए, दूरसंचार विवाद निपटान अपीली न्यायाधिकरण, जिसका जस्ट क्वेश्चन हम लोगों ने पहले किया है, ठीक है, उसने फैसला सुनाया है कि हॉट स्टार जैसे ओवर द टॉप प्लेटफॉर्म भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण के अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आते हैं, इसीलिए कथन तीन गलत होगा। और ये क्वेश्चन जो बना है वो इसी पॉइंट की वजह से क्वेश्चन फ्रेम हुआ है, ठीक है दोस्तों। तो अब आप इस संस्था को और इस संस्था को लिंक कर पा रहे हैं, क्योंकि इससे पहले भी जो क्वेश्चन हमने किया था उसमें इन्हीं दोनों के बारे में बात की गई थी, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये डिफेंस से रिलेटेड क्वेश्चन है दोस्तों। इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। एक इंटीग्रेटेड थिएटर कमांड में रणनीतिक और सुरक्षा संबंधी चिंताओं वाले भौगोलिक क्षेत्रों के लिए एक ही कमांड के तहत तीनों सेनाओं की एकीकृत कमांड की परिकल्पना की गई है, ठीक है। दूसरा ऑप्शन देखते हैं, एकीकृत थिएटर कमांड व्यक्तिगत सेवाओं के प्रति जवाबदेह नहीं होगा, ठीक है। और तीसरा है शेतकर कमेटी, शेतकर कमेटी जो है, सॉरी, शेतकर कमेटी जो है 2015 में बनी थी, इसने तीन एकीकृत थिएटर कमांड के निर्माण की सिफारिश की है। अब ये सही है कि नहीं है ये बताना है अपने को, ठीक है दोस्तों, कितने सही हैं इसमें से। तो देखिए दोस्तों, ये पॉइंट नंबर वन तो बिल्कुल सही है। हाँ, सरकार ने ऐसी जो है परिकल्पना की है कि तीनों सेनाओं को एक ही जगह पे कोऑर्डिनेट किया जाए, ताकि इससे फ़ायदा ये होगा कि जो भी एक्शन लेना होगा हम लोग तुरंत ले सकते हैं, ओके। दूसरा है कि ये व्यक्तिगत सेवाओं के प्रति जवाबदेह नहीं होगा, सही बात है, ये केवल किसी एक सेना के प्रति जवाबदेह नहीं होगा, हमारी तीनों सेनाओं के प्रति ये एक साथ जवाबदेह होगा, ओके। और थर्ड ऑप्शन जो है, जिस कमेटी का नाम यहाँ पे पूछा गया है, आपको पता है क्वेश्चन में कमेटी का नाम पूछा जाता है, पहले क्वेश्चन में पुलिस रिफॉर्म से रिलेटेड था, तो ये भी सही है दोस्तों, ओके। तो यहाँ पे अपना ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ओके। चलिए अब आगे देखते हैं। यहाँ पे दोस्तों इसका एक्सप्लेनेशन है, इसको एक बार पढ़ते हैं हम लोग। एकीकृत थिएटर कमांड में सुरक्षा और रणनीतिक दृष्टि से महत्वपूर्ण किसी भौगोलिक क्षेत्र के लिए एक ही कमांड के अधीन तीनों सशस्त्र सेनाओं, थल सेना, वायु सेना और नौसेना के एकीकृत कमांड की परिकल्पना की गई है। अतः कथन एक सही है, ओके। इन बलों में, इन बलों के कमांडर अपनी क्षमताओं और संसाधनों के साथ किसी भी विपरीत परिस्थिति का सामना करने में सक्षम होंगे। एकीकृत थिएटर कमांड किसी एक विशिष्ट सेवा के प्रति जवाबदेह नहीं होगा, ठीक है दोस्तों, ये चीज़ आपको याद रखनी है।
और ये ऑप्शन देखिए, सितकर समिति ने तीन एकीकृत थिएटर कमांड बनाने की सिफारिश की थी। कौन कौन सा? चीन के लिए उत्तरी कमांड, पाकिस्तान के लिए पश्चिमी कमांड और समुद्री भूमिका के लिए जो समुद्री सीमा है हमारी उसके लिए दक्षिणी कमांड। ठीक है दोस्तों, तो आज का जो ये वीडियो है और क्वेश्चन का ये, ये जो महत्वपूर्ण प्रश्न थे सारे हो गए आज के। और दोस्तों एक चीज़ का आप ख्याल रखेंगे, कंटिन्यू बने रहेंगे ताकि ऐसे धीरे धीरे करके आपकी तैयारी होते रहे। डेली हम पाँच क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं, तो मान लीजिए हफ्ते में तीस दिन होते हैं तो आपके कितने क्वेश्चन हो जाएंगे? वन फिफ्टी। ओके, और अगर प्रीलिम्स को दस महीना भी है तो आपके फिफ्टीन हंड्रेड क्वेश्चन आराम से हो जाएंगे सिर्फ करंट अफेयर्स के, है ना। तो आपका बहुत सारा कंटेंट ऐसे ही कवर हो जाएगा। तो आप कंटिन्यू रहिए सीरीज़ में। चलिए ठीक है दोस्तों, बाय।